अरे, सरकार ने जो नई शिक्षा नीति लाई है उसे तुमने देखा? क्या ये अच्छी है?
यार भाई, हमारे समय में परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए ही पढ़ते थे। ये नीति जीवन के कौशल कार्यों में सहभागी और विश्लेषणात्मक बनाती है। वो विज्ञान और कला क्षेत्र के भेद को भी समाप्त करना चाहते हैं।
सच में, क्या इससे मेरी बेटी को भी लाभ होगा?
शोएब, तुम्हारी बेटी हीना को साधन के समस्याओं के कारण स्कूल नहीं जाने की चिंता नहीं करनी होगी। दूरस्थ शिक्षा के साथ साथ ऑनलाइन पाठ्यक्रम सभी प्रमुख आयु वर्गों के लिए होंगे। इस शिक्षा नीति ने दिव्यांग छात्रों के लिए भी विशेष प्रावधान किए हैं।
अच्छा है, वास्तव में ये एक अच्छी सरकारी नीति लग रही है।
हाँ, मैंने भी सुना है। क्या इसमें मेरे जैसों के लिए भी कुछ है जिसने बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी है?
ये नीति लगभग दो करोड़ छात्रों को, जिन्होंने बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी, उन्हें मुफ्त स्कूलों और अन्य कार्यक्रमों के द्वारा पढ़ाई पूरी करने का अवसर देती है, जो कि दसवीं और बारहवीं के अध्ययन के समान है।
सुना है प्री स्कूल में स्थानीय आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की मदद ले रहे हैं। मेरी माँ भी ऐसी एक कार्यशाला में भाग ले रही है।
वाह, क्या बात है। आज ही मैं अपनी बेटी को एनईपी में दाखिला दिलाऊँगा।